So hello everyone, welcome to my channel Commerce Notes. आज हम BankING सब्जेक्ट जो हमें BCOM और MCOM में आता है उसका एक क्वेश्चन आंसर करेंगे। आपको पता है कि हमने previous year based question answer series को स्टार्ट किया है, जो कि आपको कॉलेज और यूनिवर्सिटी एग्जाम में कभी ना कभी क्वेश्चंस पूछे गए हैं, वो सारे के सारे हम कवर अप कर रहे हैं। हमने फर्स्ट चैप्टर स्टार्ट किया था, ये हमें BCOM थर्ड सेमेस्टर में आता है और MCOM में भी आता है, BankING एंड इंश्योरेंस सब्जेक्ट के नाम से। तो उसमें हमने BankING के क्वेश्चन आंसर्स को अभी स्टार्ट किया है, ठीक है। तो हमने ऑलरेडी क्वेश्चन आंसर्स कर लिए हैं बहुत सारे। इसी वीडियो के प्लेलिस्ट में, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ पर आप जाके देख सकते हैं। और अगर चैनल को विजिट नहीं किया तो वहाँ भी विजिट कर लेना, बिकॉज अलग अलग सब्जेक्ट के previous year question answer series वहाँ पे आ, कुछ हो रखी हैं, कुछ आ, हो रही हैं और कुछ होंगी। तो टेलीग्राम का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप ज्वाइन कर सकते हैं अपडेट्स के लिए। स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो समझ आती है आपको तो आपको लाइक कर देना है, इसको शेयर भी कर देना है अपने फ्रेंड्स के साथ, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर देना है। स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन होने वाला है, व्हाट इज़ CorrespondentBank. मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि आपको ना कुछ टाइप्स ऑफ बैंक में क्या पर्टिकुलरली पूछा जाता है फाइव मार्क्स में, तो आ जाएगा कैसे करना है वो इस वीडियो में हम देखेंगे। इससे पहले हमने जो किया था उसमें हमने सारे टाइप्स ऑफ बैंक्स को डिस्कस किया था कि अगर एक जगह पे क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि टाइप्स ऑफ बैंक्स बताओ, तो वहाँ पे हमने उस बेसिस पे किया था, ठीक है। वहाँ पे हमने CorrespondentBank के बारे में पढ़ा था, पर थोड़ा पढ़ा था, यहाँ पे हम डिटेल में कवर अप करेंगे, ठीक है। तो क्या बोल रहे हैं, a correspondent bank is a financial institution that provide services on behalf of another bank. तो CorrespondentBank क्या होते हैं, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होते हैं, दैट मीन्स ये फाइनेंस से डील करते हैं, ये प्रोवाइड करते हैं आपको सर्विसेज, पर किसके बिहाफ पे, किसी दूसरे बैंक के बिहाफ पे, यूजुअली जो कि एक डिफरेंट कंट्री में होता है। तो फॉर एग्जाम्पल एक बैंक है जो दूसरी कंट्री में है, तो अब वो आपको डायरेक्टली यहाँ पे सर्विसेज नहीं देगा, तो वो ना मतलब उसके बिहाफ पे एक दूसरा बैंक होगा वो आपको सर्विस देगा, तो उसे हम CorrespondentBank बोलेंगे। आगे देखते हैं, दिस अरेंजमेंट हेल्प, ये जो अरेंजमेंट की गई है ना, ये हेल्प करती है बैंक की कि वो ऑफर कर सकते हैं अपने कस्टमर को, मतलब अपने कस्टमर तक वो एक्सेस कर सकते हैं, इंटरनेशनल फाइनेंस सर्विसेज उन्हें प्रोवाइड कर सकते हैं without having physical presence in every location. तो ज़रूरी नहीं है ना कि कोई जो बैंक है वो हर जगह हो, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है कि उस मतलब वो हर जगह हो, तो अब वहाँ नहीं है तो मतलब वहाँ तो वो सर्विस दे नहीं पाएगा। तो क्या करते हैं कि वहाँ जो बैंक होता है ना, उस वो क्या है, उस वाले बैंक के बिहाफ पे क्या आपको सर्विसेज दे देता है। तो यहाँ पे जो फिजिकल प्रेजेंस वाला है ना, उसकी ज़रूरी नहीं, ज़रूरत ही नहीं है आपको। क्या है, जो वहाँ पे बैंक होगा वो दे देगा सर्विसेज उस बैंक के बिहाफ पे जिस बैंक से आपको चाहिए, ठीक है। आगे देख लेते हैं मीनिंग। तो CorrespondentBank एक ऐसा बैंक होता है जो एक्ट करता है एज अ इंटरमीडिएटरी या फिर एक एजेंट के तौर पे एक अनदर बैंक के। ये फैसिलिटेट करता है वेरियस ट्रांजैक्शंस में, इंक्लूडिंग लाइक ट्रांसफर करनी है मनी, हैंडल करना है बिजनेस ट्रांजैक्शंस को, प्रोवाइड करना है अगर एसेंशियल BankING सर्विसेज को, किस बैंक के बिहाफ पे, अनदर बैंक के बिहाफ पे, ठीक है। अच्छा, why do bank use correspondent bank, ये CorrespondentBank को क्यों यूज़ करते हैं बैंक्स? तो कह रहे हैं सबसे पहले तो इससे ना इंटरनेशनल रीच हो जाती है। Not all bank have branches in every country, ज़रूरी नहीं है हर एक बैंक की ब्रांचेज हो हर एक कंट्री में। तो CorrespondentBank हेल्प करते हैं उनकी कि वो एक्सटैंड कर सकते हैं अपनी उनकी सर्विसेज को ग्लोबली। फिर सेकंड है cost effective, instead of opening a new branch, देखो अब नई ब्रांच खोलने से अच्छा है डिफरेंट डिफरेंट कंट्री में आप क्या करो, CorrespondentBank की सर्विस ले लो, ठीक है, वो आपके बिहाफ पे एक्ट करेंगे, ओके।
फिर आता है लोकल एक्सपर्टाइज। CorrespondentBank के पास बहुत नॉलेज होती है लोकल रेगुलेशंस की कि क्या है local regulations, market business practices कैसे होती है, कैसे ट्रांजैक्शंस को स्मूदर करा जा सकता है, मोर एफिशिएंट कराया जा सकता है। तो इससे क्या होता है कि हम CorrespondentBank की हेल्प लेते हैं सो that उनको तो सारी नॉलेज है वहाँ के एरिया की, सबकी लॉ रेगुलेशंस की, तो क्या है इससे हमारी जो ट्रांजैक्शन है वो और अच्छे तरीके से हो जाती है और एफिशिएंट तरीके से हो जाती है। फिर बोला है services provided by correspondent bank. तो जो कौन कौन सी ऐसी सर्विसेज है जो CorrespondentBank क्या है प्रोवाइड करते हैं, तो सबसे पहले ये फंड ट्रांसफर की फैसिलिटी देते हैं। ये हेल्प करते हैं कि आप ट्रांसफर कर सकते हो मनी को between banks different different country के। दिस इज क्रूशियल, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है इंटरनेशनल ट्रेड और पर्सनल रेमिटेंसेस में। सेकंड है TradeFinance. ये फैसिलिटेट करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड में। कैसे ये प्रोवाइड करते हैं services like letter of credit हो गया, जो इंश्योर करता है कि जो एक्सपोर्टर है get paid and importer receive, की जो एक्सपोर्टर है पे हो गया और इंपोर्टर है जो रिसीव कर दिया उसने अपने गुड्स को, मतलब एक्सपोर्टर को पैसे मिल गए, इंपोर्टर ने अपने गुड्स को रिसीव कर लिया, ठीक है। फिर आता है currency exchange. They assist in converting one currency to another. एक करेंसी को दूसरी करेंसी में कन्वर्ट करने के लिए क्या है ये हेल्प करते हैं, ठीक है, जो कि इसेंशियल होती है इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन के लिए। फिर है चेक क्लियरिंग। ये हेल्प करते हैं प्रोसेस, प्रोसेसिंग में चेक के, ठीक है, जो रिटर्न किए जाते हैं डिफरेंट डिफरेंट कंट्री में, इंश्योर करते हैं कि जो फंड है वो करेक्टली ट्रांसफर्ड हो बिटवीन अकाउंट्स। फिर आता है एडवांटेजेस। अगर हम देखें तो एडवांटेजेस में सबसे पहले कह रहे हैं भाई ग्लोबल कनेक्टिविटी होती है, इससे अनेबल करता है बैंक्स को कि वो ऑफर कर सकते हैं international services without physical presence everywhere. हर जगह उनकी ब्रांचेस ना भी हो फिर भी वो वहाँ पे अपनी सर्विसेज दे सकते हैं, हेल्प ले लेंगे वो किसकी, CorrespondentBank की, जो उनके बिहाफ पे क्या है काम करेगा। फिर आता है एफिशिएंसी। स्पीड अप करता है इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन को, जो प्रोवाइड करता है एक्सेस लोकल Banking सिस्टम में। कॉस्ट सेविंग होता है इससे, reduce the need of banks to invest infrastructure in foreign country. इससे ये है कि लाइक एक पूरा प्रॉपर आपको ब्रांच नहीं खोलनी पड़ रही है बैंक की, ठीक है, और वहाँ पे आपको क्या है आप कस्टमर्स को सर्विसेज भी दे पा रहे हो, और वहाँ पे ऐसा नहीं है कि आपको पूरी पूरी ब्रांच खोलनी पड़ जा रही है, इतना कॉस्ट भी नहीं लग रही है आपकी, ठीक है। तो डिसएडवांटेजेस देख लेते हैं इसके। तो क्या बोल रहे हैं, एडिशनल फीस कह रहे जो the services come with extra cost, इस सर्विसेज में एक्स्ट्रा कॉस्ट लगती है जो क्या कहीं ना कहीं पास की जाती है कस्टमर के ऊपर ही, ठीक है। फिर है कॉम्प्लेक्सिटी। इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस क्या हो सकती हैं कि can be complex and may require multiple correspondent bank, जिससे क्या है कहीं ना कहीं डिले होते हैं। फिर है रेगुलेटरी चैलेंजेस। डिफरेंट कंट्री के क्या है, डिफरेंट कंट्री में क्या है रेगुलेशंस क्या अलग अलग होती है, जो क्या है कहीं ना कहीं ट्रांजैक्शन को कॉम्प्लिकेट करती हैं। तो यहाँ पे एक रियल लाइफ एग्जांपल बताया कि imagine you want to send money from your bank in India to a friend in the USA. आपका एक बैंक है इंडिया में, आपने उससे क्या है यूएसए में क्या है अपने फ्रेंड को क्या भेजनी है, मनी भेजनी है, okay. Your bank does not have a branch in the USA. अब आपका जो बैंक है ना उसकी ब्रांच यूएसए में नहीं है, ठीक है। So it uses a correspondent bank there. तो अब क्या है यहाँ पे CorrespondentBank क्या है uh, उसका रोल आएगा। Your bank transfer the money, आपका जो बैंक है वो ट्रांसफर करेगा उस मनी को जो आपने भेजनी थी, उस मनी को वो CorrespondentBank के अकाउंट में क्या है भेज देगा। एंड जो CorrespondentBank है वो क्या है देन डिपॉजिट करेगा जो मनी थी, ठीक है, और वो क्या करेगा फिर आपके फ्रेंड के बैंक अकाउंट जो यूएसए में है जिस भी ब्रांच का है, ठीक है, उसको क्या है भेज देगा। तो ये प्रोसेस है, इसने क्या है एक बहुत ईजी कर दिया कि आप क्या है इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन कर सकते हो, ठीक है। तो अब हम कंक्लूजन देख लेते हैं। तो क्या बोल रहे हैं कि जो CorrespondentBank है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं ग्लोबल Banking सिस्टम में। ये एक्ट करते हैं एक इंटरमीडिएटरी की जैसे जो फैसिलिटेट करते हैं इंटरनेशनल फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन में, ये अनेबल करते हैं बैंकों की वो प्रोवाइड कर सकते हैं comprehensive services world wide without having a established physical presence in every country. Making banking more accessible and efficient for customers engaged in the international activity. जो कस्टमर्स हैं वो इंटरनेशनल एक्टिविटीज़ करते हैं तो उनके लिए क्या है, ये बहुत हेल्पफुल होते हैं, ठीक है। ये जो सर्विसेज हैं ये बहुत हेल्पफुल होती हैं। तो होप आपको CorrespondentBank क्या होता है ये सारा का सारा समझ आया हो। हमने एक एग्जांपल के थ्रू देखा, एडवांटेजेस देखे, डिसएडवांटेजेस देखी, ठीक है, और लास्ट में हमने ये कंक्लूजन देखा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आपको इसको लाइक कर देना है, इसको शेयर भी कर देना है, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर देना है, और जो वीडियोज़ नहीं देखी हैं वो भी देख लेनी है। Thank you.